हेलो डियर स्टूडेंट्स, ये वीडियो उन बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है जो 11 टू ट्वेल्थ मूविंग है और ट्वेल्थ के चैप्टर स्पेशली मैथमेटिक्स के ऑर्डर क्या होना चाहिए ये जानना चाहते हैं। तो this is the order of the chapter for JEE Mains during class twelfth. अब आप इलेवेंथ से जब ट्वेल्थ में जाएंगे तो किस ऑर्डर को फॉलो करें, पॉइंट ये है इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये है। कई बार ऐसा होता है कि बहुत अच्छा बच्चा भी यदि वो गलत ऑर्डर फॉलो करता है तो उसको बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। तो इस ऑर्डर को फॉलो करें। साथ ही साथ में जो डिलीटेड सिलेबस है उसके बारे में भी डिस्कस करूंगा, वो बताऊंगा कि, कि वो चीज़ आपको वास्तव में एनटीए ने ज़रूर उसको डिलीट कर दिया, तो क्या हम अपने ड्यूरिंग हमारी जो हमारी Preparation होगी JEE Mains की, उसमें हम उसको डिलीट करके करें, आगे बढ़ेंगे या कैसे बढ़ेंगे, वो चीज़ एक्सप्लेन करूंगा। इंपॉर्टेंट पार्ट है तो वो हम स्टार्ट ले लेते हैं। देखिए ऑर्डर चैप्टर का यही रहने वाला है, मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट्स, ये आप जाएंगे और इसमें जो इन्होंने डिलीट किया हुआ है प्रॉपर्टीज़ ऑफ डिटर्मिनेंट, उसको आप बिल्कुल भी मत छोड़िए, हंड्रेड परसेंट उसको करना है, चाहे वो सिलेबस से हट गया है, JEE Mains के सिलेबस में नहीं है, लेकिन एनटीए ऐसा भी कर रहा है कि सिलेबस से हटाने के बावजूद उन्हें पता नहीं पड़ता और वो उससे रिलेटेड क्वेश्चन दे दे रहे हैं, तो हमें उसको करना ही है। गाइज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर दस कड़ियाँ आपस में जुड़ी हुई हैं, बीच में चौथी नंबर की कड़ी को आप हटा देंगे तो पूरी चैन टूट जाएगी, ठीक है। सिलेबस जो है पूरा पूरा उसमें कोई भी आपको ये सलाह नहीं देगा कि प्रॉपर्टीज़ ऑफ डिटर्मिनेंट को आप हटा दो। जब आप मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट पढ़ रहे हो तो कैसे हट जाएगा प्रॉपर्टीज़ ऑफ डिटर्मिनेंट, वो नहीं हट सकता है, ठीक है ना। तो उसको आप ध्यान रखिए कि ये डिलीटेड मत मानिए, डिलीटेड मत मानिए, नहीं तो चैप्टर में आपकी बहुत सारी कमियां रह जाएंगी, ठीक है। सेकंड चैप्टर आप पढ़ने जाएंगे रिलेशन एंड फंक्शंस, तो ये तो बहुत डेप्थ में डिटेल में पढ़ा जाता है और इसी ऑर्डर में जाना चाहिए, ठीक है। सेकंड चैप्टर ये जाना चाहिए। Third chapter inverse trigonometric function ही जाना चाहिए, क्योंकि जब यहाँ फंक्शंस पूरा पढ़ चुके होते हैं तो उसके बाद में आईटीएफ को उठाना बेस्ट रहेगा, क्योंकि बहुत सारा पार्ट आप ट्रिग्नोमेट्री आप इलेवेंथ से करके आए हो, तो ऐसे केस में inverse trigonometric function is the best chapter, वो थर्ड नंबर पे ऑर्डर में है, तो ऐसे ही रहना चाहिए, ठीक है। इसके बाद में आप एंटर कर जाते हो कैलकुलस साइड में, यानी कि लिमिट्स में आ जाते हो, लिमिट्स पूरा करेंगे। इसके बाद कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी करेंगे। ये बिल्कुल ऑर्डर बिल्कुल फिक्स है कि इसी ऑर्डर में जाएंगे, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी जाएंगे फिफ्थ नंबर, उसके बाद में डिफरेंशिएशन करेंगे, मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन सारे मेथड सीखेंगे यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद में एप्लीकेशन पार्ट में आप एंटर कर जाएंगे। इसके बाद में रेट मेजरर है, एरर्स एंड अप्रॉक्सीमेशंस, ये चैप्टर पे जाओगे आप। इसके बाद टेंजेंट एंड नॉर्मल्स है, इसके बाद में मोनोटोनोसिटी है, मैक्सिमा एंड मिनिमा है, ठीक है। Monotonicity means increasing and decreasing function, ठीक है, तो ये आएगा। इसके बाद में आपका आ जाएगा मैक्सिमा एंड मिनिमा। तो ये ऑर्डर, ये एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स करना ही है। कुछ पार्ट अगर डिलीटेड भी है ना तो आप उसको बिल्कुल इग्नोर कीजिए, क्योंकि क्वेश्चन वो दे देते हैं और फिर कंफ्यूज हो जाते हैं। एग्जामिनेशन हॉल में आप नहीं बोल सकते उनसे कि एनटीए ने तो ये क्वेश्चन हटाया हुआ है, डिलीटेड सिलेबस से कैसे क्वेश्चन आ गया है। आपको वहाँ पे अटेम्प्ट करना पड़ेगा, वहाँ अटेम्प्ट करना पड़ेगा, और बाद में क्या होगा नहीं होगा वो तो बाद की बात है, लेकिन अगर आपने उस जगह छोड़ दिया तो फिर उसका कोई इलाज नहीं है, ठीक है ना। तो मैं ये आपका एप्लीकेशन पार्ट है। फिर इसके बाद में आप इसके एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स से फ्री होने के बाद में आप वेक्टर पे आते हो, ठीक है। वेक्टर ही पढ़ना चाहिए, थ्री डी से पहले वेक्टर ही हंड्रेड परसेंट, यही ऑर्डर बिल्कुल फिक्स्ड है कि वेक्टर्स पढ़ा जाए पूरा कंप्लीट, और उसके बाद में आप एंटर कर जाते हो थ्री डी में, थ्री डी में, ठीक है। थ्री डी में स्ट्रेट लाइन, प्लेन और ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं, ठीक है। आ, मैं इसमें डिलीटेड सिलेबस के बारे में फिर और भी डिटेल में बताऊंगा यहाँ पे कि इनमें छोड़ना चाहिए नहीं छोड़ना चाहिए, इन्होंने क्यों हटाया, ठीक है ना। ये एनटीए से आगे बार बार क्वेश्चन उठता है कि जो बहुत ही आ, की एप्लीकेशंस होती हैं किसी चैप्टर की, उसको कैसे हटा सकते हो, ठीक है। लेकिन हटा रहे हैं, बिना सोचे समझे हटा रहे हैं उनको, ठीक है। तो थर्टीन नंबर पे गाइज आपको आना है इनडेफिनेट इंटीग्रेशन पे, ठीक है। इसके बाद में आप डेफिनेट इंटीग्रेशन आ जाइए, कोई इसमें दिक्कत ही नहीं है, ऑर्डर बिल्कुल पैक्ड है, ठीक है। एरिया अंडर द कर्व, उसके बाद में एप्लीकेशन पार्ट आ जाती है इंटीग्रेशन की, एरिया अंडर द कर्व आ जाता है, डिफरेंशियल इक्वेशन आ जाती है, ठीक है। और लास्ट चैप्टर जो पढ़ाया जाता है ज़्यादातर कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में भी सब जगह मैंने देखा है, लास्ट में प्रोबेबिलिटी डिस्कस होता है। <laughs> और जब बच्चा बिल्कुल भागने के मूड में होता है उस समय सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक ट्वेल्थ का जो कि प्रोबेबिलिटी डिस्कस होता है, उसको ध्यान रखिए कि उस समय में कोई ऐसी चीज़ मत रखिए, उसको हंड्रेड परसेंट पूरा दिल दिमाग लगा के उसको चैप्टर को करना है, और उसके लिए जितना समय देंगे उतना ही ये चैप्टर स्ट्रांग होगा। परम्यूटेशन, कॉम्बिनेशन और प्रोबेबिलिटी, ये दो ऐसे चैप्टर्स हैं, ये टाइम मांगते हैं शुरू में। अगर आपने शुरू में नहीं दिया ना तो आप भूल जाइए कि एग्ज़ाम टाइम में इसको चैप्टर को कभी तैयार कर पाएंगे। ये बिल्कुल बहुत ही सुकून के साथ में, पेशेंस के साथ में सीखने वाले चैप्टर्स हैं, इनको कभी भी जो है जल्दीबाजी में तो सीखा ही नहीं जा सकता, इसके लिए बहुत समय देना पड़ता है, ठीक है। तो ये लास्ट चैप्टर डिस्कस होता है। अब हम बात करें डिलीटेड सिलेबस की।
अब इन्होंने क्या किया, एप्लीकेशन पार्ट में से Rolle's theorem and Lagrange theorem को हटा दिया है। Rolle's theorem and Lagrange theorem का जो एप्लीकेशन में, जो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में जो यूज़ है ना, उसका क्वाड्रेटिक में यूज़ है, रूट्स के साथ में उसको जब हम चीज़ निकालते हैं इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन के साथ में वो यूटिलाइज होता है, ठीक है, मैक्सिमम मिनिमा के साथ में यूटिलाइज होता है इस रोल्स थ्योरम और लाग्रांज थ्योरम का, तो ये कैसे हटा सकते हैं इसको, ठीक है। ये तो एक्चुअल फंडामेंटल यूज़ है इसका, इसका फंडामेंटल यूज़ है, और उस फंडामेंटल यूज़ को आप कैसे अलग करके और बात कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस चैप्टर को आप, मैं मेरी सलाह दे रहा हूँ, आप हंड्रेड परसेंट इसको आप डिलीटेड में मत रखिएगा। Rolle's theorem and Lagrange theorem को बिल्कुल कंप्लीट कवर करना है आपको, है ना। एक इन्होंने ये चीज़ हटा दी है, integral as a limit of a sum हटा भी दिया, और एनटीए ने इस बार jee mains 2024 में एक क्वेश्चन भी दे दिया, ठीक है ना। तो आप ध्यान रखिए, ये तो फिर वापस वही बात आती है कि इट्स ए इम्पॉर्टेंट एप्लीकेशन जो कि करनी ही चाहिए, इसको छोड़ा नहीं जा सकता, ठीक है। और ये इन्होंने देखिए कितना मतलब बहुत ही सिली मिस्टेक कर रखी है कि इसको डिलीटेड में डाल रखा, फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन। अब आप एक चीज़ बताइए कि जिस तरह से इक्वेशन फॉर्मेशन होती है, फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन होती है, और डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन तो हम लोग निकालते हैं, लेकिन डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे बनी, पहला पार्ट तो यही सीखना पड़ता है, और उसके बाद में डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करना होता है, तो उसके वापस इनिशियल फॉर्म में उसको लेके आते हैं। तो फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन सीखे बिना आप डिफरेंशियल इक्वेशन को कैसे वर्कआउट करेंगे, ठीक है। तो ये भी आपको हंड्रेड परसेंट करके जाना है। और एक इन्होंने जो हटाया है वो यहाँ दिख रहा है बिल्कुल, ठीक है, intersection of line and plane, intersection of line and plane in three D, ये चीज़ हटा दी है, ठीक है ना। लेकिन ध्यान रखिएगा इस हटाना नहीं है, इसको आपको बिल्कुल शॉर्ट शॉर्ट करके जाना है पूरा। और कोप्लेनर लाइंस, अरे भैया ये तो कभी नहीं हटा सकते। कोप्लेनर लाइंस, लाइन के कोप्लेनर होने की कंडीशन और दूसरी सारी बातें जिस प्लेन में होती हैं, फिर वो प्लेन में से रिलेटेड कई सारी एप्लीकेशंस हैं जिसमें लाइंस के होने की, एक लाइन के होने की, दो लाइन के होने की कंडीशन बनती हैं, वो सारी लाइन तो वो कैसे हटा देंगे, वो नहीं हट सकती हैं, ठीक है ना। It's a part of a total plane और लाइन की जो डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशंस हैं वो आपस में एक दूसरे से एंटेंगल्ड है, एंटेंगल्ड है, आप उसमें से कोई चीज़ हटा नहीं सकते, ठीक है। तो <coughs> गाइस ध्यान रखिए, इस ऑर्डर को फॉलो करेंगे आप ड्यूरिंग ट्वेल्थ और तो आप अपना बेस्ट रिजल्ट निकाल सकते हैं। और इसको जिस तरह से मैंने बताया, डिलीटेड सिलेबस को आप भूल जाइए, उसको आप हंड्रेड परसेंट करके जाइए, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो, JEE Mains पेपर में जब आप बैठे हों तो वहाँ पे ऐसा कोई चीज़ नहीं आए जो प्रॉब्लम आए कि भाई मैंने तो इसको सिलेबस को आप छोड़ के क्यों जाएंगे, छोड़ के क्यों जाएंगे। जिस चीज़ को वर्कआउट करने में दो दिन लग जाते हैं, मान लीजिए एक दिन का समय अगर लगता है तो उसको दे, उतना टाइम दे के उसको हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर दें, ठीक है ना। वो क्वेश्चन भी दे दे रहे हैं, वो देखिए डिलीट करने के बाद में उसमें से क्वेश्चन भी दे दे रहे हैं, तो बड़ा अजीब सिचुएशन है ये, है ना। हमें बिल्कुल, हमें अपने आप को कॉम्पैक्ट रखना है, अपने को वेल प्रिपेयर्ड रखना है। हमें हम इन, इन, इनकी बातों में नहीं आने वाले, हम इवन एनटीए की बातों में नहीं आने वाले कि उन्होंने सिलेबस क्या मेंशन किया। हमें ये पता है ये जो चैप्टर एक है, इस चैप्टर के लिए इन बेसिक सारे पॉइंट्स की ज़रूरत है, तो वो सारे बेसिक पॉइंट्स तो आपको पढ़ के जाने हैं, ठीक है ना। उसमें बार बार सिलेबस देख देख के हिसाब से वैसी पढ़ाई नहीं करनी है। So all the best guys, आप इस ऑर्डर को फॉलो करें, आप अच्छा रिजल्ट इस तरह से निकाल पाएंगे।